नमस्कार हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम आपको एक इम्पॉर्टेंट tablet के बारे में बताएंगे। इस tablet का नाम है LIBOTRYP. दोस्तों, ये tablet अक्सर फिजिशियंस और साइकाइट्रिस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं उन बीमारियों में जिसको हम बोलते हैं DEPRESSION और ANXIETY। यानी हो सकता है आपको DEPRESSION अकेला हो या DEPRESSION के साथ में ANXIETY हो। DEPRESSION को हम बोलेंगे अवसाद, जिसके अंदर पेशेंट्स के मूड DISORDERS होते हैं, मूड लो रहता है, दुखी रहता है, सुस्त रहता है। आजकल सभी को मालूम है DEPRESSION के बारे में। और ANXIETY यानी कि एक टाइप से मानसिक तनाव रहना, मन खुश नहीं रहना, घबराहट सी रहनी, बेचैनी सी रहनी, इस तरह के जो लक्षण हैं उनको हम ANXIETY बोलते हैं, ANXIETY, ANXIETY neurosis. तो दोस्तों, ये जो tablet है ये इन रोगों में काम आता है, DEPRESSION और ANXIETY। LIBOTRYP जो दवाई है, जो tablet है, इसके अंदर दो मेडिसिन्स हैं, दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। एक है AMITRYPTILINE और दूसरा है CHLORDIAZEPOXIDE। इन दोनों से दवाइयों से मिलकर ये tablet बनती है जिसको हम LIBOTRYP बोलते हैं। दोस्तों, ये अक्सर tablet प्रिस्क्राइब की जाती है, इसलिए हमने सोचा है कि आम पब्लिक के लिए, common man के लिए इस दवाई के बारे में जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जो भी जानकारी अहम है, वो आपको सरलता से इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, ये tablet काम कैसे करता है? ये tablet हमारे ब्रेन पर काम करता है। हमारे ब्रेन के अंदर कुछ केमिकल्स हैं जिनको ये उनका लेवल मेंटेन करता है, केमिकल मैसेंजर्स का, जिससे हमारे ब्रेन के अंदर सीरोटोनिन और एपिनेफ्रिन नाम के कुछ हार्मोन्स होते हैं, दो इंपॉर्टेंट हार्मोन्स होते हैं, उनका लेवल सही रहता है, मेंटेन रहता है, और जिनसे हम हमारे जो DEPRESSION है, मूड DISORDERS है, उनको ठीक करने में tablet मदद करती है। दोस्तों, इस tablet को लेनी कैसी होती है? इस tablet को आप रोज़ाना जैसे doctors आपको प्रिस्क्राइब करेंगे लेनी होती है, पर कोशिश करना होता है कि हम फिक्स टाइम पे लें। अगर आप सुबह आठ बजे ले रहे हैं तो सुबह आठ बजे लें, शाम को कोई टाइम ले रहे हैं तो फिक्स टाइम पे लेना ज़रूरी होता है। ये आप खाने के साथ विद फूड और विदाउट फूड ले सकते हैं। दोस्तों, अगर ये tablet आप काफ़ी दिनों तक ले रहे हैं तो आपके डॉक्टर आपके ब्लड लेवल और ब्लड के अंदर कुछ जांचें और लीवर फंक्शन टेस्ट करेंगे, ताकि ये देखने के लिए कि इस tablet का कोई SIDE EFFECTS तो नहीं देखने मिल रहा है। दोस्तों, LIBOTRYP tablet ये छोटे बच्चों में प्रिस्क्राइब नहीं होती, ये आ, ये नॉर्मली पंद्रह साल या अठारह साल के बाद ही ज़्यादातर प्रिस्क्राइब की जाती है। दोस्तों, अगर आप LIBOTRYP tablet ले रहे हैं, doctors ने आपको प्रिस्क्राइब की, की है, तो बिल्कुल भी अचानक से सडनली इस tablet को आपको बंद नहीं करनी है। सडनली बंद करने से काफ़ी SIDE EFFECTS देखने मिलते हैं। इन बातों का आप ध्यान रखेंगे।
दोस्तों, अब आपको LIBOTRYP tablet के SIDE EFFECTS के बारे में बताते हैं। ज़्यादातर LIBOTRYP tablet के SIDE EFFECTS माइल्ड होते हैं, हल्के फुल्के होते हैं, जो समय के साथ में कम हो जाते हैं या चले जाते हैं। हल्के फुल्के SIDE EFFECTS जैसे कि कॉन्स्टिपेशन, कब्जी होना, डिफ़िकल्टी इन यूरिनेशन यानी कि पेशाब करने में दिक्कत होना, वेट गेन होना, वज़न बढ़ना, वेट लॉस होना, वज़न घटना, ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन यानी कि अचानक से खड़े होने पर ब्लड प्रेशर डाउन हो जाना, चक्कर आना, कन्फ्यूजन रहना, उल्टी होना, उबाक आना, ये नॉर्मल SIDE EFFECTS हैं जो माइल्ड SIDE EFFECTS हैं और जो अपने आप कम हो जाते हैं। सीवियर SIDE EFFECTS इस tablet के साथ में कम ही देखने मिलते हैं, रेयरली देखने मिलते हैं। परंतु एक इंपॉर्टेंट बात इस tablet के साथ ध्यान रखनी चाहिए, अगर आप इस tablet को ले रहे हैं और आपके मूड में अनयूजुअल चेंजेस मिल रहे हैं, जैसे कि ज़्यादा DEPRESSION ज़्यादा गहरा हो गया या सुइसाइडल टेंडेंसीज, सुइसाइड करने की इच्छा होना, अगर ऐसे कुछ मूड्स में आपको लग रहा है तो तुरंत आप आपके डॉक्टर से मिलिए और उन, उनको इन बारे में बताइए। दोस्तों, जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं जो हमेशा पेशेंट्स पूछना चाहते हैं इस tablet को लेते समय, वो है कि क्या हम इस tablet को अल्कोहल के साथ ले सकते हैं? तो दोस्तों, अल्कोहल के साथ बिल्कुल भी इस tablet को नहीं लेना है। It is not safe to take with alcohol. दूसरा, प्रेगनेंसी, अगर आप गर्भवती हैं, रिसर्च में देखा गया है कि इस tablet का असर डेवलपिंग बेबी यानी कि गर्भ में शिशु पल रहा है उस पर होता है, इसलिए प्रेगनेंसी में भी इस tablet को नहीं लेने की एडवाइस दी जाती है। तीसरा है ब्रेस्ट फीडिंग। अगर आप आपके बच्चे को दूध पिला रहे हैं, लैक्टेटिंग मदर हैं, तो रिसर्च में ये भी देखा गया है कि ये आपके ब्रेस्ट मिल्क से बच्चे में पास हो सकता है, इसलिए ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं तो भी इस tablet को नहीं लेना है आपको। दोस्तों, अक्सर लोग पूछते हैं कि इसको क्या हम LIBOTRYP tablet लेने के पश्चात ड्राइविंग कर सकते हैं? तो दोस्तों, उत्तर है कि नहीं, क्योंकि ये tablet हो सकता है कि आपके अंदर किसी तरह की ड्राउजीनेस, स्लीपीनेस, कंफ्यूजन क्रिएट कर दे, तो ड्राइव करना काफ़ी खतरनाक होता है, इसलिए इस tablet को लेने के पश्चात आपको ड्राइविंग नहीं करनी है। अगर आपको लीवर डिजीज़ है, किडनी प्रॉब्लम्स है और हार्ट डिजीज़ है तो कृपया आपके डॉक्टर को ज़रूर इस बारे में बताइएगा। हो सकता है वो इस tablet का इस्तेमाल ना करें और अगर करेंगे तो डोज का एडजस्टमेंट करेंगे। दोस्तों, आशा करते हैं आपको इस वीडियो में जो हमने इन्फॉर्मेशन दी है LIBOTRYP tablet के बारे में वो उपयोगी होगी। इस वीडियो को आप लाइक एंड शेयर कीजिएगा और आपके फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि आज के समय में इस tablet का काफ़ी उपयोग होता है। मैं मिलता हूं आपको एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay fit and नमस्कार, jaihind.